बड़ी खबर आपको बता दें इरान ने कहा है कि वो गिर्मान में हुए आतल की हमले का जवाब जल्दी देगा इरान ने इस हमले के लिए इसरेल और अमेरिका को दोश्टी ठेराया है इस हमले के जमेदारी AIS-AIS ने लिए है किर्मान में आत्मगाती द्मागे हुए थे जसमे मरने वालों की तादाद एक क्या नवे पहुंच चुकी है इरान ने कहा कि वो इस हमले के लिए जमेदार ताकतों को छोड़ेगा नहीं तो आपको बता दें कि किस तरीके से किर्मान की ओर से ये पूरा बयान सामने आया अब इरान ने आब तक जो भी धमकी दी उसे इसरेल और अमेरिका बहुत जादा परेशान है यमन का मिलीशिया हूती अब इरान की इसी इरादे को पूरा करना चाहता है पूती में द्रोहियों ने अमेरिका से कह दिया है कि अगला हमला बहुत खतरनाक होगा वह अमेरिका कैसे बचेगा इसके लिए भारत के कमांडो ओपरेशन से बहुत कुछ सीख सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर बाइडन हिम्मत जोटा सकते हैं ये वो वीडियो है जो अमेरिका का डर खत्म कर सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर भारत पूरी दुनिया के सामने मिसाल बन गया है ये वो वीडियो है जिसे देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से सीख सकते हैं देखिए कैसे भारतिय नेवी के कमांडो एक अगवा हुए जहाज की तरफ बढ़े कमांडो जहाज पर सबार होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं एक-एक कोने की तलाशी लिजाती है जहाज पर कपज़ा करने वालों को ललकारा जाता है और फिर ऑपरेशन जीत लिया जाता है पूरी खबर ये है कि भारतिय नौसेना के मारकोस कमांडो ने सिर्फ दो घंटे के अंदर एक कारगो जहाज को मुसीबत से बचा लिया मारकोस यानी मरीन कमांडो इस फोर्स ने सोमालिया के समुद्री लुटेरों में दहशत पैदा करती भारत के इस कमांडो टीम ने ऐसा ओपरेशन चलाया कि समुद्री लुटेरे भाग खड़े हुए और कारगो जहाज पर बंधक बनाये गए 21 लोग छोड़ा लिये गए इस कमांडो ओपरेशन में भारती नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एमवी लीला शिप को बचा कर दिखाया है इस कमांडो ऐक्षन में इंडियन नेवी के स्पेशल समुद्री कमांडो फोर्स मार्कोस पूरी दुनिया को बता रही है कि समंदर में दुश्मनों से कैसे लड़ा जाता है ये जान की बाजी लगाने जैसा है दुश्मन की गोलियों का सामना करने जैसा है भारत ने इस जहाज को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप M.V. लीला शिप को बचाने के लिए सिर्फ मार्कोस कमांडो ही तैनात नहीं किये गए इसमें P.8.I. टोही विमान भी शामिल रहा इसमें अमेरिका से ही खरीदा गया M.Q.9B प्रेडेटर ड्रोन भी शामिल हुआ ओपरेशन से पहले ओपरेशन के दौरान जहाज पर बराबर नजर रखी गए और फिर जब भारत के मार्कोस में M.V. लीला जहाज पर चड़ाई की तो जीत भारत की होई इस जहाज के आसपास कहीं मतलब पांच छे दाउज और फिशिंग बोर्ट्स होगे रहे थे तो उनका भी डिटेल्स होगे रिकॉर्ट किया गया तो इससे उनका confidence था कि पारेट अटक होँ है और कोई जनकरी नहीं था कि पारेट ऑन बोर्ड है नहीं है इसके बारे में ज़्यादा information नहीं था क्योंकि कुरू स्रेडल के अंदर थे और उनको भी ज़्यादा information नहीं था तो इतने में हमने डिसेड किया कि जैसे second PA tie जाके इसको जो फर्स PA tie है उसको on the spot रिलीव करेगा और उसके बाद एक sea guardian पी जाएगा ताकि वो situation को monitor करे और वीडियो अगर हमें सवाल है कि ऐसी हिम्मत अमेरिका क्यों नहीं दिखा पाया जो इस वक्त लाल सागर में मौजूद होने के बावजूद यमन के हूथी विद्रोहियों से घबराया हुआ है क्या अमेरिका के seal कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से कमजोर है क्योंकि यहां तो मार्कोस कमांडो ने दो घंटे में ऑपरेशन करके दिखाया है भारत ने हर टेक्नलोजी और मिलिटरी पावर का इस्तिमाल करके समुद्री लोटेरों को डरा दिया भागा दिया अमेरिका तो खुद को सुपर पावर कहता है आखिर उसका केरियर हूथी विद्रोहियों को देखकर लाल सागर से क्यों भाग गया जब घाजा में इस्रेल की बंबारी चल रही है जब लेबनान बॉर्डर पर इस्रेल और हेजबुल्ला की टककर हो रही है तब हिंद महा सागर के एक पश्यमी कोने में इस सुवक्त तूफान मचा हुआ है हालात बहुत ज़्यादा खराब है और अब यहां युद्ध का ऐसा खत्रा है कि सवाल खड़े होने लगे है कि क्या अमेरिका यमन के हूथी विद्रोहियों से डर गया है यह सवाल इसलिए क्योंकि उसके फैसले तो यही साबित करते है इस सुवक्त अमेरिका को एश्या के तीन इलाकों में चैलेंज बिन रहा है इस सुवक्त हूथी विद्रोही लाल सागर में इसरेल से जुड़े जहाजों को टार्गिट बना रहा है इसलिए अमेरिका ने अपनी नौसेना लाल सागर में तैनाद की हुई है यमन के हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उस पर हमलाज जरूर होगा होतpiej विद्धडोयों के डार्गेट दो हैं, पहला है इसरेल, और दूसरा है, अमेरिका, होती विद्धडोयों ने इसरेल के शिप को टार्गेट करना शोरू कर दिया है, वो आमेरिका को भी अपना दुश्मन नम्बर दो मानता है, कानत मतचिहा इला मवानि फ्लस्तीन मुथल्सीन, इन्न अमलियत आस्तिहदाफ जात बादी रुफ्द Vac glamour norms की हूती विद्रोही लगातार इस्राइल पर हमला कर रहे हैं, वो क्रूज मैसाइल भी लिपार कर रहे हैं बैलिस्टिक मिसाइल से भी इस्रेल के दक्षने इलाके पर अटेक कर रहे हैं। साथ में इस्रेल और अमेरिका को लगातार धमकिया दे रहे हैं। अमेरिका को जबाब है जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन के शुरबात की है। अमेरिका ने जब से इस मल्टीनैशनल फोर्स को बनाने की पहल की है। वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट पर आ गया है। और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है। हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है। और ऐसा वो लाल सागर में करेगा। ऐसा वो आदेन की खाड़ी में करेगा। ये वो देश हैं जो अमेरिक अमेरिका को डर है कि लाल सागर में उसके जहाज डुबू दिये जाएंगे। अमेरिका को डर है कि यमन के हूथी विद्रोहियों से उसका युद्ध शुरू हो चुका है। वाला ओपरेशन इसका सबूत है। इस हेलिकाप्टर के पिछले रैंप वाले दर्बाजे पर दो जंडे लगे हैं। एक है यमन का जंडा और उसके नीचे है फिलिस्तीन का फ्लाग। ये लाल सागर है। दुनिया इसे रेड सी के नाम से जानती है। देखिए रेड सी में ये क्या हुआ। हेलिकाप्टर किसी तरह जहाज की रफ़तार से रफ़तार मिला कर आगे बढ़ता है और इस शिप पर उस जगे पहुंचता है जहां ये जहाज पर उतर जाए। लेकिन अचानक इस हेलिकाप्टर से कमांडो निकलने शुरू हो जाते है। जहाज पर हमला ह और ये कमांडो जहाज पर कबज़ा करना शुरू कर देते हैं। AK-47 और बागी हथ्यारों से लैस ये कमांडो जहाज पर आगे बढ़ते हैं। हेलिकॉप्टर फॉरन जहाज से ओड़ जाता है। क्या हो रहा है? किसी को नहीं माल। ये कमांडो जल्दी से जहाज के ब्रिज के तरफ बढ़ते हैं। ब्रिज यानि वो जगे जहाज से पानी के जहाज को कंट्रोल किया जाता है। शिप के स्टाफ के तरफ राइफल तान ये सभी हमलावर जहाज के ब्रिज में दाखिल होते हैं। और फिर two member hands up करके हमलावरों के स्टीम के आगे सरेंडर कर देते हैं। शिप के ब्रिज पर कंट्रोल करने के बाद इन हमलावरों का कपजा बाकी जहाज पर होने लगता है। ऐसे हमलों को रोकने में अमेरिका और यॉर्प के देश नाकाम साबित हो है। अमेरिका सुपर्पार होने के बावजूद हूथी वे-दोहियों का सामना नहीं कर पा रहा। यमन के हूथी वे-दोहियों जब किसी जहाज पर कबजा करते हैं या उस पर हमला करते हैं तो उसे चारों तरब से उनकी स्पीड वोड़ गेत ले दी है। और फिर जहाज उनके कंट्रोल में आ जाता है। ऐसे में भारत के कमांडो आपरेशन को देखकर अमेरिका सीख सकता है। भारत ने बता दिया है कि जहाज पर कबजा हों तो कैसे लड़ा जाता है। लेकिन अमेरिका ये हम्मत हूथी विद्रोईयों के खिलाफ दिखाने में अब तक नाकाम रहा है। और इसका खामियाजा अब इसरेल ही नहीं पूराई जुरब भुगत रहा है। यमन के हूथी विद्रोई जो घाजा पर इसरेल की बंबारी रुपाने के लिए इसरेल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को टार्गेट कर रहे हैं। और अब उन्होंने अमेरिकी नौसेना के जहाजों पर हमला करने की कसम खाई है। फिलार, हूथी इसरेल से जुड़े जहाजों को निशाना बना रहे है। यही से एशिया की तरफ से यूर्प को रास्ता जाता है, दुन्या की सबसे एहम शिपिंग लेलम मिस्र के स्वेज कैनाल से गुजरती है। अगर इस शिपिंग लेंग की तरफ लाल सागर से होता हुआ जारहा रास्ता ब्लॉक हो जाता है तो ये रास्ता 6,000 किलोमीटर लंबा हो जाएगा। क्योंकि तब समुद्री जहाजों को अफ्रीका का चक्कर लगा कर योरप पहुँचना होगा। अगर इस राइल जाना है तो रास्ता 10,000 किलोमीटर तक जादा हो जाएगा। तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा। ज्यादा फासला यानि ज्यादा लाकर, ज्यादा बड़ और कारोबार पूरी तरफ चोपड़। यही है यमन के हूथी वे द्रोहियों का ठार्केट, क्योंकि वो घाजा में बंबारी का बतला इसरेल के जहाजों को बना कर करना चाहते हैं। और ऐसा उन्होंने करना शुरू भी कर दिया है। ऐसे में भारतिय नौसेना का वीडियो अमेरिका के लिए एक सबक है। यह वीडियो देखकर बाइडन चाहें तो अपनी नेवी को आडर दे सकते हैं। यह वीडियो देखकर अमेरिका अपना डर खत्म कर सकता है। यह वीडियो देखकर अमेरिका के मश्यूर सीय कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से ओपरेशन करना सीख सकते हैं। भारत के मार्कोस कमांडो देश के शक्तिशाली कमांडो फोर्स में से इदीना है। 1987 में बने मार्कोस बहुत ही तेजी से औपरेशन करते हैं। इनने अमेरिका के नेवी SEALS की तर्ष पर ही तयार किया गया था। लेकिन हैरत की बाद ये है कि आज ये ऐसे ऐसे ओपरेशन को अन्जाम दे रहे हैं जो खुद अमेरिका लॉंच करने से घबराने लगा है। गाजा के बाद दूसरे युद्ध में डूप सकता है। हैं कि उनके करीब से गुजरती शिपिंग ले दुनिया की लाइफ लाइफ लाइन है। और यहां पर हमला करने का मतलब इस्रेइल और अमेरिका के गले पर हमला करने जैसा है। देखा जाये तो अब लाल सागर में अमेरिका अकीला पड़ गया है। क्योंकि जब अमेरिका घबराया हुआ है, तो बाकी छोगे देश कैसे हूथी विद्रोहियों के एंटेशिप मिसाइल का सामना करेंगे। ये सवा अब बाइडन से पूछे जा रहे हैं, अमेरिका ने जब से हूथी विद्रोहियों को टार्गट किया है, उसके दस लड़ाके मार गिराये हैं, तब से कहा जा रहा है कि खून खून हुआ लाल सागर, नए वार्सोन में अब मचने वाला है महा बबंडर।